ग्लिट्स और ग्लामर वॉल्ड के ये सितारे हुए लापता 25 साल से गुमशुदा है कर्स फिल्म का एक्टर तो 35 साल से गायब है विराना की एक्ट्रिस सालों गुजरने पर भी तलाश में है परिवार लेकिन आज तक किसी को नहीं मिल पाया इनका कोई भी सुराग आपने अक्सर लोगों को ये बात कहते हुए सुना होगा कि फिल्मी दुनिया दूर से जितनी चका चौन्द भरी दिखती है उतनी असल में नहीं होती और देखा जाये तो ये बात कई सितारों के मामले में सही भी बैठती है आखिर ग्लामर वर्ल्ड में शोहरत और स्टार्डम हर किसी को आसानी से हासल जो नहीं होती और इसका नतीजा कई स्टार्स के लिए इतना भुरा रहा कि ना सिर्फ वो बॉलिवुड वर्ल्ड से दूर हुए बलकि असली दुनिया से भी गुमशुदा हो बैठे जी हां सुनने में थोड़ा शौकिंग जरूर है लेकिन सच भी है ये वो सितारे हैं जो पिछले 25-30 साल से किसी को नहीं दिखे हैं और ना ही इनका कोई सुराग किसी को मिला है जिसके जलते आज तक इनके परिवार को इनके वापस लौट आने का इंतिजार है चाहिए फिर आज हमारी इस रिपोर्ट में करते हैं इन स्टार्स की बात जो अब तक हैं लापता और इस लिस्ट में सबसे पहले बात करते हैं अक्टर राज कीरन की वही राज कीरन जिनका नाम सत्तर और असी के दिशक में बॉलिवूड के मशूर सितारों की लिस्ट में शुमार था आक्टर ने कई फिल्मों में काम किया लोगों के बीच उनकी एक अलग पहचान भी बन गई थी उस वक्त उन्होंने लगातार कई हिट फिल्में भी दी लेकिन साल 1999 में वो अच्छानक से गाइब हो गए राज कीरन के यूँ गाइब होने के पीछे की वज़ा ढलते करियर की वज़ा से डिप्रेशन बताया गया रिपोर्ट्स की माने तो उन्होंने नीजी जिन्दगी में भी काफी कुछ सहा जिसका उन पर बुरा असर हुआ ऐसा भी बताया जाता है कि राज कीरन को मुंबई के बाइखुला पागल खाने में भेज दिया गया था तो उसके बाद आज तक उनकी कोई भी खबर किसी को नहीं है आक्टर का परिवार आज तक उनकी तलाश कर रहा है इस लिस्ट में अगला नाम है फिल्म विराना की अक्टरिस जैस्मीन का जैस्मीन को लोग आज भी विराना की खुबसूरत भूत के रोल में याद करते हैं लेकिन इस फिल्म के बाद जैस्मीन धुना कहां लापता हो गई आज तक इसका कुछ पता नहीं है वो पिछले 35 साल से रियल वर्ल्ड से गायब है संजेदत की सूपर हिट फिल्म मुन्ना भाई MBBS में नजर आचुके आक्टर विशाल ठककर का नाम भी इनी स्टार्स की लिस्ट में शामिल है जो सालों से गायब चल रहे है विशाल ठककर साल 2016 में अचानक लापता हो गए और तब से उनकी कोई खबर नहीं है उन्होंने टैंगो चार्ली और मुन्ना भाई MBBS जेसी फिल्में की थी रिपोर्ट्स में ऐसा बताय जाता है कि साल 2016 में विशाल ठककर ने एक रात फिल्म देखने जाने के लिए मां से पैसे मांगे थे साथ में मां को भी चलने को कहा पर उन्होंने मना कर दिया रात एक बज़े के आसपास विशाल ठककर ने घरवालों को मेसिज किया कि वो दोस्तों के साथ पार्टी करने जा रहे हैं और सुभा तक लोट आएंगे लेकिन विशाल फिर कभी नहीं लोटे और आज तक उनका परिवार उनकी रहा देख रहा है आक्ट्रिस काजल किरन की खोज में तो दिवंगत आक्टर रिशी कपूर भी लगे रहे उन्होंने उस वक ट्वीटर और अब एक्स पर एक पोस्ट में काजल किरन के बारे में जानकारी भी मागी थी बता दें कि आक्ट्रिस का असली नाम सुनीता कुलकर्णी था काजल किरन की आखरी फिल्म आखरी संघर्ष 1997 में आई थी 27 साल हो चुके हैं और अक्ट्रिस अब तक लापता है मालीनी शर्मा फिल्म राज में भूत बनी लड़की याद है आपको ये रोल अक्ट्रिस मालीनी शर्मा ने प्ले किया था राज मालीनी की पहली फिल्म थी लेकिन उस फिल्म के बाद मालीनी शर्मा गायब हो गई कई सालों से उनका अभी तक कुछ पता नहीं है पिरोर रिपोर्ट इट्वेंटिफोर झालों से उनका अभी बाद मालीनी शर्मा नहीं है